मित्रों नमस्कार, आप सभी का आज के सत्र में स्वागत है। आज जो हमारा टॉपिक है वो जोशीमठ से संबंधित है। अभी हाल ही में चर्चा में रहा है यह शहर, अभी भी चर्चा में है कि यहाँ पर घरों में दरार पड़ने की, दीवारों में दरार पड़ने की घटनाएँ देखी गई हैं। ज़मीन धंसा है और कई घरों को खाली करना पड़ा है, जिससे काफ़ी समस्याएँ हुई हैं। और अभी रिसेंट में न्यूज़ आया है कि कर्णप्रयाग में भी इस तरह की घटना देखी गई है कि जो वॉल हैं, मतलब घरों की जो दीवारें हैं, है ना, उसमें दरारें आ गई हैं। दरारें ऐसी हैं कि एक घर से दूसरे घर में साफ-साफ देखा जा सकता है। काफ़ी भयावह तस्वीर प्रस्तुत कर रही हैं। और ये सोचना बिल्कुल भी आसानी, आप बिल्कुल ही, बिल्कुल भी आ, मतलब इसको आप इस तरह आप देखिए कि किस तरह की समस्याएँ वहाँ के जो निवासी हैं वो झेल रहे हैं, जिसका अपना आशियाना होता है, अपना घर होता है, उसे किस तरह की समस्याएँ झेलनी पड़ती हैं। तो आखिर इसमें समस्या क्या है, इस तरह की घटनाएँ क्यों हुई हैं, इस सबको हम समझेंगे, इसके बारे में डिटेल्ड जानकारी हम एनालिसिस करेंगे। तो आज की जर्नी को हम स्टार्ट करते हैं और सब सबसे पहले देखते हैं कि जोशीमठ जो है क्या है। तो जोशीमठ जो है उत्तराखंड राज्य, आप सभी अवगत होंगे, उत्तराखंड राज्य है, स्टेट है भारत का। उत्तराखंड का चमोली जिला है, ठीक है, उसमें ऋषिकेश बद्रीनाथ नेशनल हाईवे सात पे मौजूद है ये जोशीमठ शहर, ठीक है। अब बद्रीनाथ धाम का प्रवेश द्वार कह सकते हैं आप इसे, एंट्री पॉइंट कह सकते हैं। अब भारत के लिए ये रणनीतिक तौर पर अहम भी है। जहाँ तक रणनीतिक तौर की बात है तो रणनीतिक तौर आप इस तरह समझिए कि भारत का यहाँ पर मिलिट्री बेस है, ठीक है, क्योंकि ये भारत की जो चीन के साथ लगती सीमा है, है ना, उससे सटा यह क्षेत्र है। तो भारत सरकार ने अपना मिलिट्री बेस भी बनाया हुआ है ताकि इसके जो सामरिक उद्देश्य हैं, है ना, सामरिक जो हित हैं भारत के, ठीक है, आ, उसको बनाए रखा जा सके और इसलिए आ, मतलब सामरिक दृष्टिकोण से ये महत्वपूर्ण हो जाता है, ठीक है। जो चीन के साथ लगती सीमा है तो सामरिक पॉइंट से, जो मतलब स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से ये महत्वपूर्ण हो जाता है। अब देखते हैं चर्चा में क्यों है। चर्चा में क्यों है तो ज़मीन धंसने को लेकर ये शहर चर्चा में आया है, है ना, हम सभी जानते हैं। और ये कोई नई घटनाएँ नहीं है, है ना। इससे पहले की बात करें तो 1970 में भी ज़मीन धंसने की घटनाएँ वहाँ जोशीमठ में देखी गई थी। देखो ज़मीन घटने जो जो धंसता है ना, तो उसमें खासकर जो आ, संवेदनशील क्षेत्र हैं, जो पहाड़ी क्षेत्र हैं, ठीक है, वो संवेदनशील होते हैं आ, किसी भी प्रकार की आपदाओं के प्रति, खासकर प्राकृतिक आपदाओं के प्रति। अगर हम उस वहाँ की पारिस्थितिक संरचना से, अगर हम वहाँ के इकोसिस्टम से छेड़छाड़ करते हैं, कुछ बदलाव करते हैं, परिवर्तन करते हैं, तो आ, आज नहीं तो कुछ वर्षों में या कुछ महीनों में इसके विपरीत परिणाम हमारे सामने आते हैं, जैसा कि जोशीमठ में भी देखा जा रहा है। इससे पूर्व 1970 में भी ज़मीन धंसने की घटना हुई थी, ठीक है। तो फिर 1970 में जो घटना हुई तो इस पर फिर 1976 में रिपोर्ट आई थी, ठीक है। इस रिपोर्ट में बड़े जो निर्माण कार्यों हैं इस पर रोक की सिफारिश की गई थी कि आप वहाँ पे कंस्ट्रक्शन वर्क रोक दीजिए, आप चाहे टनल बना रहे हों या हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी बना रहे हों, पनबिजली परियोजना बना रहे हो, आप कुछ भी वहाँ करने जा रहे हैं तो विकास जो है ना वो मानवता की कीमत पर नहीं होना चाहिए। पारिस्थितिक जो तंत्र हैं, ठीक है, जो आ, मतलब प्रकृति है, प्रकृति प्रदत्त जो संसाधन है हमारे पास, चाहे हम भूजल की बात करें, अब मान लो भूजल का अत्यधिक दोहन किया जाता है तो उससे भी ज़मीन धंसने की घटना देखी गई है। या फिर आ, आप पनबिजली परियोजना का यूज करना चाहते हैं, नदी की धारा को एक जगह से दूसरे जगह ले जाना चाहते हैं, उस क्रम में आप क्या करेंगे, सुरंग बनाएंगे, टनल बनाएंगे, और टनल से हो सकता है कि जो वहाँ की संरचना है वो प्रभावित हो और जिससे विनाशकारी परिणाम देखने को मिल सकते हैं। जोशीमठ शहर जो है, आ, एक बात समझने की बात है कि जोशीमठ शहर का जो एग्जिस्टेंस है कैसे आया, तो ये ग्लेशियर जो पिघला वहाँ का, ठीक है, तो वहाँ ग्लेशियर पिघलने के बाद की जो ज़मीन है उस पे ये शहर मौजूद है। कौन सा शहर, तो उत्तराखंड का जो जोशीमठ शहर है, ठीक है। भूस्खलन के मलबे पर टिका जोशीमठ। अब देखो कि भूस्खलन आप लोग सभी जानते हैं, लैंडस्लाइड को भूस्खलन बोलते हैं। जोशीमठ जो है ऐसे ही भौगोलिक हालात में अस्तित्व में आया था। पूरा जो कस्बा है जहाँ पूरी आबादी रहती है, ठीक है, वो पहाड़ की ढलान पर कुछ सौ साल पहले भूकंप की वजह से हुए भूस्खलन के मलबे पर टिका हुआ है। वहाँ देखो जोशीमठ के ना जो मतलब आधार है उस शहर का, तो कोई ठोस जगह नहीं है वो, ठीक है, वो मतलब भंगुर सा जगह है, है ना, कोई मतलब उतनी मजबूती वाला जगह नहीं है, और ख़ासकर मजबूती, उतनी मजबूती स्ट्रॉन्ग जगह नहीं है, उसकी जो संरचना है, उसका जो बेस है उतना मजबूत नहीं है, तो ये भूकंप प्रभावित क्षेत्र में भी आता है साथ ही में, तो भूकंपी रूप से भी ये संवेदनशील है। ऐसी परिस्थिति में इस क्षेत्र की ज़मीन जो है वो कई कारण कारणों से धंस सकती है, ठीक है, कई कारणों से आपको ये इसमें मतलब धंसाव की घटनाएं देखने को मिल सकती हैं।
ठीक है, तो ऐसी परिस्थिति में जो इस क्षेत्र की ज़मीन है वो कई कारणों से धंस सकती है। इन कारणों में जो है पृथ्वी की जो क्रस्ट है उसमें होती गतिविधियों से लेकर भूकंप आदि भी शामिल हैं। ठीक है, जिन वजहों से हो सकते हैं ज़मीन की ऊंचाई में बदलाव। ज़मीन की ऊंचाई में बदलाव से आशय हमारा यहाँ पर यह है कि ज़मीन जो है वो मतलब धंस सकता है, कहीं पे उठ सकता है, मतलब किसी तरह के बदलाव जो है, चेंजेज जो है, है ना, किसी तरह की जो मतलब जो मतलब अनुकूल नहीं है, प्रतिकूल परिस्थिति सामने आ सकती है। ये सोचने वाली बात है, समझने वाली बात है। और जहाँ तक ज़मीन से संबंधित मुद्दों की बात है तो हम भूगर्भ शास्त्री जो हैं उनके बातों पर उनसे हम जानकारी प्राप्त करते हैं। तो उनकी माने तो भूगर्भी जल स्रोत जो है उनके जो अति दोहन है, ठीक है, उसके कारण भी ज़मीन धंस सकती है। अगर हम इंडोनेशिया की राजधानी है बच्चों जकार्ता, है ना, तो वहाँ की ज़मीन भी जो है किसी दूसरे जो शहर हैं उसकी तुलना में तेज़ी से धंस रही है। तो हमें ये समझना पड़ेगा, ठीक है। अब भूगर्भी मैंने अभी मेंशन किया कि भूगर्भी जल के लगातार बढ़ने के कारण भी ऐसा हो सकता है। देखो भूगर्भी जैसे मान लो अभी क्या हुआ था उत्तराखंड में, आ, मतलब यहीं पर जो क्षेत्र की हम जोशीमठ की बात करें, वहाँ टनल जो बन रहा था, एक परियोजना है मतलब पनबिजली परियोजना, उसके लिए पानी को एक जगह से दूसरे जगह तक पहुँचाना था, तो उस क्रम में ना टनल बनाया जा रहा था। तो हुआ ये कि जो सुरंग बनाने वाली मशीन थी मशीन थी ना, उस मशीन से क्या हुआ, एक जल स्रोत जो था, भूगर्भी जल स्रोत था, मतलब वो हिट हो गया, ठीक है, उसमें छेद हो गया, तो पानी काफ़ी बाहर निकलने लगा। तो और जब तक उसको बंद नहीं किया गया काफ़ी मात्रा में पानी निकल रहा था। तो भूगर्भी जल के लगातार बढ़ने के कारण भी ज़मीन जो है अपने ठीक नीचे वाली सतह के क्षरण से धंस सकती है, ठीक है, नीचे जा सकती है। भूगर्भ शास्त्री के अनुसार भूगर्भी जल स्रोतों के अति दोहन से भी धंस सकती है ज़मीन, ठीक है। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता जो है एक ऐसा उदाहरण है आपके सामने, जकार्ता जो है तेज़ी से नीचे धंस रहा है। अमेरिकी जियोलॉजिकल सर्वे की बात करें तो दुनिया भर में 80 फीसद से ज़्यादा, 80 परसेंट है ना, 80 परसेंट की बात हो रही है, 80 परसेंट से ज़्यादा ज़मीन जो है वो भूगर्भी जल के अति दोहन की वजह से धंस रही है। बच्चों अभी मैंने मेंशन किया, बताया आपको कि जो हमारे पास प्राकृतिक संपदाएं हैं, ठीक है, तो संपदाओं की हम बात करें तो हमें उसका यूटिलाइज करना है, सदुपयोग करना है, उसका दुरुपयोग नहीं करना, उसका अति दोहन नहीं करना, है ना। किसी भी चीज़ की एक लिमिटेशन होती है, है ना। जोशीमठ जो है पहले बहुत ही कम आबादी वाला शहर था, बहुत ही कम लोग वहाँ रहा करते थे। धीरे धीरे समय बदला और वहाँ आबादी काफ़ी तेज़ी से बढ़ी। आबादी का बोझ कहें, शहर का बोझ कहें, है ना, कंक्रीट के जंगल जो हैं, मकानों के बोझ कहें, या फिर वहाँ पे जो परियोजनाएं चल रही हैं, ठीक है, वहाँ पे नए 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 नई सड़कें बन रही हैं, सुरंगें बन रही हैं, तो वहाँ की जो पहाड़ी जो संरचना है, जो पहाड़ी क्षेत्र है, वहाँ की आबो हवा जो है, वहाँ की जो आ, मतलब एक तरह से सिस्टम प्रणाली जो वहाँ की है, उसमें परिवर्तन जो हो रहा है, उसका प्रभाव बिल्कुल साफ तौर पर दिखने लगा है। अगर साल 1976 की हम बात करें, जब अध्ययन हुआ था, अभी हमने बताया था आपको कि क्या क्या उसमें रिकमेंड किया गया था, तो उसमें जो अध्ययन हुआ उसका कुछ निष्कर्ष आए थे। निष्कर्ष में देखो, जोशीमठ कस्बा जो है वो जमीन में धंस रहा है, इस क्षेत्र में भारी निर्माण पर प्रतिबंध लगाने का सुझाव दिया गया। मतलब भारी निर्माण कुछ मत कीजिए, है ना, कोई प्रोजेक्ट मत बनाइए या फिर कोई बड़े बड़े मकान ये सब नहीं बनाया बनाया जाना चाहिए, ऐसा कुछ सुझाव दिया गया कि ऐसा ना किया जाए, नहीं तो ये एक विकट समस्या का रूप ले सकती है, जो कि एक बड़ी आबादी को, है ना, लार्ज पॉपुलेशन को, पीपल पॉपुलेशन को ये प्रभावित कर सकती है, गंभीर रूप से प्रभावित कर सकती है, ठीक है। तो आ, मतलब कुछ सिफारिशें की गई कि आप इसे समझिए। जल निकासी, दूसरी बात वहाँ कहा गया कि जल निकासी नहीं हो रही है, उसकी पर्याप्त व्यवस्था नहीं है, उससे ही भूस्खलन की घटनाएँ हो रही हैं, ठीक है। जोशीमठ जो है लोगों के रहने के लिए उचित नहीं है। वहाँ रिपोर्ट में कहा गया कि ये जो शहर जो है ना, ये मतलब विपरीत परिस्थिति में काफ़ी दयनीय स्थिति में पहुँच चुका है, जिस कारण से यह मतलब रहने के लिए अनुकूल नहीं रह गया है। अब देखो, अध्ययन तो हो गया, निष्कर्ष आ गए, लेकिन उस पर तो अमल भी तो किया जाना होता है। इन चेतावनियों पर पर्याप्त ध्यान नहीं दिया गया, ठीक है। पिछले कुछ दशकों की बात करें, दशक मतलब डिकेड्स है ना, दस साल का जो अंतराल होता है, तो ये जो शांत सा कस्बा था ना, ये हजारों लोगों की आबादी वाला शहर बन गया, ठीक है। अब यहाँ देखो टूरिस्ट आते हैं, पर्यटक आते हैं, लाखों की संख्या में पर्यटक, होटल्स खुल गए वहाँ पर, पर्यटक आएंगे तो होटल्स खुल गए, वहाँ पे कारोबार व्यापार होने लगा, ठीक है। मतलब एक तरह से आ, मतलब अब पर्यटक आएंगे, उन्हें रहने के लिए, स्टे करने के लिए तो जगह चाहिए ही, तो होटल का कारोबार फला फूला, रेस्टोरेंट, ये मतलब जो सब आवश्यकता होती हैं। बद्रीनाथ धाम की बात करें और हेमकुंड साहिब की बात करें तो वहाँ जाने वाले तीर्थयात्री भी इसी कस्बे से होकर गुजरते हैं। इस कस्बे के आसपास बनाई गई कई हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट है। मैंने आपसे पहले कहा है कि हमें संसाधन का जो प्रयोग करना है वो सदुपयोग करना है, अति दोहन नहीं करना है। तो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट कई सारे बन गई। तो अगर आप मान लो कोई पावर प्रोजेक्ट वहाँ बनाते हो तो डेफिनेटली आप कुछ ना कुछ वहाँ पे परिवर्तन करोगे वहाँ की संरचना में, तो उसके प्रतिकूल प्रभाव तो देखने को मिलेंगे ही। बुनियादी ढांचे से लेकर, बुनियादी ढांचा मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर से लेकर कनेक्टिविटी के लिए सड़कों का जाल बिछाया गया, कई सड़कें बनाई गई, ठीक है। उसके बाद फिर अब सुरंगें बनी, ठीक है, तो उस सब ने यहाँ प्रभावित किया।
उस क्षेत्र में जो है सबसे बड़ी चिंता का विषय है Tapovan Vishnugarh hydro power project, है ना, जिसकी सुरंगें काफ़ी ज़्यादा हैं, है ना। जोशीमठ शहर की ज़मीन के नीचे के जो अस्थिर क्षेत्र हैं, है ना, भंगुर क्षेत्र हैं, है ना, उस मतलब उसको प्रभावित कर रही हैं, ठीक है, उसमें सुरंगें बिछी हुई हैं। अब जो मजबूत क्षेत्र नहीं है वहाँ आप सुरंग बिछाएंगे तो डेफिनेटली प्रभाव तो पड़ेगा ही, ठीक है। हम अगर बात करें साल 2010 की बात करें, हाँ दस दो हज़ार दस में क्लाइमेट साइंस में ना एक आर्टिकल मतलब पब्लिश हुआ था, दो लेखकों ने आर्टिकल पब्लिश किया था, दो मतलब जानकार ने, जो जानकार हैं इस मामले के, उन्होंने कहा था कि चेतावनी दी थी कि जोशीमठ पर एक बड़ा खतरा मंडरा रहा है, यह शहर जो है बड़े खतरे की चपेट में है, ठीक है। तो आप इसमें या इसको इस तरह समझिए। उसके बाद दूसरी बात अगर बात करें कि मतलब या अगर ये भूगर्भ शास्त्र की बात करूं तो 2010 में जो क्लाइमेट साइंस में जो लेख प्रकाशित हुआ था जिसमें चेतावनी दी गई थी कि जोशीमठ पर, पर एक बड़ा खतरा मंडरा रहा है, भूगर्भ शास्त्री एम पी एस विष्ट और पीयूष रौतेला ने चेतावनी दी थी अपने आर्टिकल में, अपने लेख में, ठीक है। और जैसा कि अभी मैंने स्पष्ट किया, बताया था आपको कि 2009 के दिसंबर में क्या हुआ था, सुरंग खोदने वाली मशीन के द्वारा एक भूगर्भीय जल स्रोत में छेद हो गया था, जिसकी वजह से ना प्रतिदिन सात करोड़ लीटर पानी बहता रहा। प्रतिदिन डेली सात करोड़ लीटर पानी बाहर निकला जब तक कि उसे रोका नहीं गया, ठीक है। और 2021 की बात करें तो बाढ़ आने से हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की दो में से एक सुरंग बंद हो गई थी। इस हादसे में दो से ज़्यादा लोग मार, दो सौ से ज़्यादा लोग मारे भी गए थे या लापता हो गए थे। तो कहने का मतलब कि प्राकृतिक आपदाएं जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ी हैं, है ना। हमने जो छेड़छाड़ किया है, हमने जो उसमें परिवर्तन करने का प्रयास किया है उसमें, तो उससे क्या हुआ है, एक नेगेटिव, है ना, नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ा है हमारी मतलब हमारी जो लाइफ स्टाइल है उस पर, हमारी जो व्यवस्था है उस पर, हमारा जो रहन सहन है, हमारा जो आवास है उस पर पड़ा है। अगर आप प्राकृतिक आपदाओं की बात करें, ठीक है, तो जो मानव समुदाय प्राकृतिक आपदाओं को लेकर मतलब परेशान है, तो साल अठारह सौ अस्सी से उन्नीस सौ निन्यानवे के बीच की बात करें, ठीक है, तो मतलब देखो पहले मतलब कम था, मतलब ये आंकड़ा तेरह सौ फिर भी है, आंकड़ा तो है ही मृत्यु का आंकड़ा जो प्राकृतिक आपदाओं से होने वाली मृत्यु है। दो हज़ार से दो हज़ार नौ के बीच चार सौ तैंतीस है और दो हज़ार दस से बीस के बीच तेरह सौ बारह। देखो दो हज़ार दस से भी से बीस के बीच दस साल में ही तेरह सौ बारह पे पहुंच गया, जबकि अठारह सौ अस्सी से उन्नीस सौ निन्यानवे।
मतलब 100 साल से ज़्यादा समय में 1300 मौत का आंकड़ा है। कहने का मतलब हमने जिस तरह से मतलब समस्याओं को जन्म दिया है, है ना। साल 2021 में उत्तराखंड में भूस्खलन, अचानक बाढ़ मतलब फ्लैश फ्लड और हिमस्खलन जो है, है ना, हिमस्खलन किसको बोलते हैं, तो बर्फ़ की जो भारी मात्रा होती है ना, उसका तेज रफ्तार से नीचे की ओर आना, इसमें 300 से ज़्यादा लोग मारे गए, ठीक है। तो बहुत ही बड़ी आ, मात, मतलब संख्या है लोगों की जो हताहत हुए हैं। तो ये मानवीय गतिविधियों को ही, जो अंधाधुंध मानवीय गतिविधियां हैं जो हम लोग कर रहे हैं, प्रकृति के साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं, उससे क्या हो रहा है कि बारिश होने के ढंग में, मौसम में बदलाव हो रहे हैं, ठीक है, उससे हम लोगों के सामने समस्याएं आ रही हैं। तो इन सबको ध्यान में रखने की आवश्यकता है। अगर हम देखो अतीत में, अगर हम देखो अतीत में हमें झांकना पड़ेगा, हमें जोशीमठ को समझना पड़ेगा कि अतीत में ये जोशीमठ क्या था। तो अगर हम समझते हैं ना, अतीत में जो है ये गढ़वाल हिमालय का जो गजेटियर लिखने वाले एक अंग्रेज आईसीएस अफसर थे, है ना, एच जी वॉल्टन, उन्होंने 1910 के जोशीमठ का जिक्र किया है कि 1910 में जोशीमठ कैसा था। उस समय यह कस्बा जो था, थोड़े से मकान थे इसमें, रैन बसेरे थे, ठीक है, मंदिर थे, और जो चौरस पत्थर है उससे बना हुआ है ना नगर चौक वाला एक शांत सा कस्बा है ना, मतलब एक तरह से बिल्कुल कोलाहल नहीं था, शांति थी, चुप्पी थी, बड़ा ही कंफर्ट था, बड़ा ही शांत था, ठीक है। अलकनंदा नदी की ऊपरी भाग में स्थित जोशीमठ जो है उसकी संख्या 1872 में बात करूं, ठीक है, 455 थी मात्र, 455, और ये अठारह सौ इक्यासी में बढ़ के 572 हुई। सितंबर 1900 में ये 468 पे थी, ठीक है। और अभी की बात करें 2023 की, तो अनुमानित जो संख्या है, ठीक है, ये 22 से तेईस हज़ार के आसपास के, मतलब हज़ारों में ये संख्या पहुंच गई है। तो वृद्धि तो काफ़ी तेज़ी से हुई है अगर बात की जाए, ठीक है। आ, और दूसरी बात की अभी मतलब जोशीमठ में ये समस्या थी ही, अभी karnprayag में भी ये समस्या देखने को मिली है। तो आ, समझने की बात है कि हम सभी सजग हों, जागरूक हों। अगर जोशीमठ की उत्पत्ति की कहानी हमने लिया, हमने समझा, तो अगर आप इस तरह अभी भी समझ लो कि उत्तराखंड का जो का गढ़वाल जो है ना, गढ़वाल के जो पैनखंडा परगना है उसमें समुद्र की सतह से 6107 फीट की ऊंचाई पर धौली और विष्णु गंगा के संगम से आधा किलोमीटर दूर है जोशीमठ, ठीक है। ये रिलेट करता है आदि शंकराचार्य। आदि शंकराचार्य आप जानते हैं, जिन्होंने हिंदू जो दर्शन है, है ना, जिन्होंने वेदांत दर्शन है उसके प्रचार प्रसार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, ठीक है। तो आदि गुरु शंकराचार्य ने इसे काफ़ी मतलब इसे मतलब आगे बढ़ाया। दक्षिण भारत के केरल राज्य के त्रावणकोर के एक छोटे से गांव में आदि गुरु शंकराचार्य का जन्म हुआ था और उनके वेदांत दर्शन के प्रचार प्रसार के उद्देश्य से, है ना, वे बाहर निकले थे अपने आ, मतलब वेदांत दर्शन के प्रचार प्रसार के उद्देश्य से। अब बहुत छोटी आयु में आ, बाहर निकल के कई जगह यात्राएं की, सुदूर हिमालय की यात्राएं की और काफ़ी लोगों को अपना अनुयायी बनाया, ज्ञान दिया, है ना। आ, तो और इसी और इसी क्रम में उन्होंने अपने अनुयायियों के लिए क्या किए, चार मठों का निर्माण किया। कितने मठों का निर्माण किया? तो फोर, है ना, मठों की संख्या है फोर। ये मठ चार हैं। जैसे कि आपका आपको नाम पता होगा लेकिन मैं मेंशन कर देता हूँ। पूर्व में जो उड़ी, उड़ी, उड़ीसा के पुरी में वर्धन मठ है, पश्चिम में द्वारिका का शारदा मठ है, दक्षिण में मैसूर का श्रृंगेरी मठ है और उत्तर में ज्योतिर्मठ है, यानी जोशी मठ है। तो जोशी मठ के बाद बद्रीनाथ में, है ना, नारायण के ध्वस्त मंदिर के पुनर्निर्माण का कार्य पूरा कराने के उपरांत वे जो के शंकराचार्य हैं वे केदारनाथ गए और जहाँ बत्तीस साल की छोटी सी उम्र में उन्होंने अपना शरीर त्याग किया, है ना, शंकराचार्य ने। तो इनका भी बड़ा योगदान है। और जो <clears throat> जोशीमठ का बात की बात करें तो यहाँ का जो पहाड़ है, ये मैंने बताया आप लोगों को कि ये का मतलब भंगुर टाइप का है, उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, ठीक है। तो मतलब अस्थिर क्षेत्र है ये एक तरह से। तो भारत सरकार को साथ ही जो मतलब सेंटर गवर्नमेंट है या फिर स्टेट गवर्नमेंट है, इनको साथ मिल के काम करना चाहिए। साथ मिल के काम करना चाहिए मतलब वहाँ के निवासियों की सुननी चाहिए कि वहाँ के निवासी क्या कहना चाहते हैं, निवासियों के अनुभव क्या हैं, निवासियों ने किन किन बदलावों को देखा है जो बदलाव नहीं होने चाहिए, जो बदलाव समस्या का कारण बनी है। साथ ही विज्ञान की भी सुननी चाहिए कि विज्ञान क्या कहता है, ठीक है। हम नई चीज़ों को अपनाएं, हम हाइड्रो पावर इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करें, हम वहाँ पे मतलब कंस्ट्रक्शन करें, ठीक है, लेकिन एक सीमा होना चाहिए। अति सर्वत्र वर्जित, excess over everything is bad. तो हमें कुछ भी अत्यधिक नहीं करना है, एक लिमिटेशन में करना है, एक सीमा में करना है, ताकि हमारी जो प्रकृति है, हमारे जो संसाधन हैं, वो हमारे हित में हों, है ना, हमें उससे बेनिफिट पहुँचे, ना कि नुकसान पहुँचे। तो फिर मिलते हैं एक ऐसे ही एक नए नवीन टॉपिक के साथ जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, चाहे आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हो जैसे UPSC, civil services, state PCS या फिर बैंकिंग, एसएससी, एनडीए, किसी भी प्रकार की एग्जाम की तैयारी करते हो, या फिर आपकी सामान्य जानकारी, है ना, सामान्य ज्ञान में वृद्धि करने के लिए हम फिर पुनः नए टॉपिक के साथ आपके सामने उपस्थित होता हूँ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार।